एहम और गोपी एक दूसरे से प्यार करते थे, पर गोपी के पिता को ये मंजूर नहीं था, तो दोनों सुिसाइड करने का सोचते हैं, और दोनों ही रेल की पट्री पर जाके लेट जाते हैं, और ट्रेन का इंतजार करते हैं, पर इन में से कोई एक दोखे बाजे और वो तो चलि इसका जबाब देखते हैं तो एहम और गोपी में से गोपी दोखे बाजे और वो बच जाएगी और एहम मर जाएगा क्यूंकि आप ध्यान से देखोगे तो गोपी जिस पट्री पर लेटी है उस पर जंग लगा हुआ है और वहाँ पर फूल भी उगा हुआ है इसका मतलब यह है कि उस पट्री से ट्रेन कभी गुजरी नहीं है इसलिए गोपी बच जाएगी और एहम जिस पट्री पर लेटा है वो पट्री चमकदार और गिसी हुई दिखाई दे रही है इसलिए उस पट्री पर कभी भी ट्रेन आ सकती है इसलिए एहम मरेगा और यह बा झाल झाल